गुद मॉर्निंग डियर स्टूडियन वेलकम बैक टू दौ अनलाइन क्लास यह क्लास फूर्थ की मैट्स की क्लास है यूनिट टेस्स से पहले हम एक्सरसाइज फाइफ कर रहे थे फाइफ में सारे एक्सरसाइज हो गए थे उसका मिस्लैनियस एक्सरसाइज बाकी तर तो इस तो इसका डिफरेंस बताना है तो इस तरह से आपको लिख के इसको माइनस करना है फिर लास्ट वाले में क्या करना है माइनस करना है इसको भी मैंने लिख दिया इस तरह से आपको इसको माइनस करना है थर्ड क्वेश्चिन इस सिक्स्टी थाउजन फाइफ माइनस 205 इसको to 50,000 प्लस यह नहीं कि जो 60,000 में यह दोनों equal हैं क्या minus करेंगे जो यह आजाएगा तो आप क्या करोगे सबसे पहले 200 minus करोगे ठीक है ना इतना आ गया और यहां पर वही चीजे हैं तो इसको आप क्या करोगे plus कर दोगे ठीक है next 4 है the difference between two number is this यह नहीं कि दो number का difference मालेज एक number a है और एक number b इसका दोनों का difference है जिसमें से एक number यह दिया हुआ है तो दूसरा क्या होगा very easy देखें first number is first number minus second number is this अगर first number यह है तो second number क्या होगा यह वाला इधर आएगा तो plus में आ जाएगा what is the one lakh minus 990 इसको आपको क्या लिखना है डिजट में one lakh minus 990 इस तरह से आपको इसको डिजट के फॉर्म में लिखना है then question है there are 36,255 women's ने एक टाउन में इतनी women's है इतने men's है इतने children है तो total number कितने हुए people के तो तीनों को add कर देना add together तीनों को क्या करना add करना बस लिखने का तरीका से लिखने का तरीका से लिखने के नीचे और left to right लिखना है ना दिखें क्या से लिखना आपको यह देखें इधर से पहले ones फिट 10 इस तरह से आपको इधर से लिखते वे जाना वरना आपके numbers क्या हो जाएंगे रॉंग हो जाएंगे ठीक है ना फिर ninth question है add the greatest six digit number into greatest five digit number तो six digit number क्या होगा 999 को six times और five अब इसको आप कर दीजे ठीक है ना and your question number 10 is addition ठीक है ना addition में आपको क्या करना है easy है 5 or 3 कितना होता है 8 or 4 कितना होता है 8 5 or 3 कितना होता है 8 6 or 2 कितना होता है 8 और 6 6 कितना होता है 12 easy next इसी तरह से आपको कर देना है ठीक है ना तो यह सारे questions क्या है आपके पास बहुत easy form है ना तो इसको भी आपको इस तरह से करने हैं जिन questions को solve करने हैं क्योंकि यह multiple है तो इसको आप rough में solve करके फिर यहां पर इसका answer टिक करेंगे rough means उसी का left answer जैसे ही अपकी copy है तो इस side में ऐसे करके यहां पर आप लिख देंगे rough work और यहीं पर सारे multiplication और ऐसे करते चले जाएंगे ठीक है ना तो यह आपका आज exercise 5 पूरा completely complete हो गया है उसके बाद हम आपसे next वीडियो में झाल